बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम Ramzan Special में बनाएंगे सूरत शहर के रांदेर इलाके में मिलने वाला बहुत ही फेमस रंगूनी चिकन पराठा। इस पराठे की ख़ास बात यह है कि इसमें मसालेदार कीमा तो होता ही है, लेकिन साथ ही में टेस्टी चटनी वाला अंडा भी होता है, जिससे इस कीमा पराठे का जायका और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। सूरत शहर के रमज़ान बाज़ार में इस क्रिस्पी रंगूनी पराठे की रौनक सी लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक ही पराठे की साइज़ इतनी बड़ी बनकर तैयार होती है कि इफ्तारी में दो से तीन लोग भी आराम से खा पाएंगे। तो चलिए रांदेर एरिया का मशहूर रंगूनी पराठे को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। रांदेर का फेमस रंगूनी पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा गूंद कर तैयार कर लेते हैं, जिसकी वजह से आटा अच्छे से सॉफ्ट होता है तो पराठे हमारे अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो के करीब मैदा लिया है। मैदे को अच्छे से छान कर लेना है। नमक डालेंगे इसमें टेस्ट के मुताबिक। दो चम्मच हम तेल डाल देते हैं मौन के लिए। सभी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तेल में। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका थोड़ा सॉफ्ट आटा तैयार करना है। हम रोटी का आटा गूंदते हैं तो थोड़ा सा वो मीडियम होता है, लेकिन ये पराठा बनाने के लिए हमें इस आटे को थोड़ा सा नरम गूंदना है। कभी भी आप पराठा समोसे बना रहे हो तो सबसे पहले आटे को गूंद कर रख देना, जिससे आटा एकदम नरम हो जाता है और जो भी चीज़ हम बनाते हैं ना तो बहुत अच्छी बनती है। वहाँ तक जो भी चीज़ें काटने की हो या फिर फीलिंग बनाने की हो, मसाला तैयार करना हो तो वो बना लेना। वहाँ तक आटा भी हमारा अच्छे से नरम हो जाता है। ये देखिए तीन से चार मिनट तक मैंने आटे की अच्छी तरह से मालिश कर ली हूँ और आटा देख सकते हो आप कि कितना अच्छा मुलायम और सॉफ्ट नरम तैयार हुआ है। तो इस तरह से जब आटा गूंदते हैं ना तो स्ट्रीट में जिस तरह से रांदेर में पराठे मिलते हैं ना, उसमें लचीलापन आता है और पराठे ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। और इतना आटा गूंदने के लिए मैंने डेढ़ गिलास पानी ली हूँ, तो एक गिलास पानी पहले पूरा डाल दी हूँ मैंने और ये दूसरा गिलास ली थी तो आधे गिलास से थोड़ा कम लगाए, तो डेढ़ गिलास से थोड़ा कम पानी डालकर मैंने आटे को अच्छे से गूंद ली हूँ। अब हम क्या करेंगे, इसके पेड़े बनाकर एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि आटे में हमारे अच्छा सा लचीलापन आ जाए। तो आपके पास जिस तरह से पैन है, बड़ा है छोटा है, उस हिसाब से आप पेड़े बनाएं। मेरे पास जो तवा है वो थोड़ा मीडियम साइज़ का है तो मैं मीडियम पेड़े बनाऊंगी। हाथ पर थोड़ा सा तेल लगा ली हूँ और इसके पेड़े बनाकर हम रख देंगे। तो देखिए स्ट्रीट में बिल्कुल इसी तरह से वो लोग क्या करते हैं, आटा गूंद कर रख देते हैं, जिससे ये मैदे का आटा है ना तो बहुत अच्छा लचीलापन आ जाता है इसमें। एक घंटा आटे को गूंद कर रख देते ना इस तरह से पेड़े बना के, तो जिस तरह से रबड़ की तरह आटा खींचे जाता है ना उस तरह से हो जाता है। तो बिल्कुल आपके पराठे भी आप आटा गूंद कर रख दोगे ना तो स्ट्रीट में मिलते हैं उसी तरह के बनकर तैयार हो गए।
आटा यहाँ पर मैंने थोड़ा ज़्यादा ही गूंदी हूँ, क्योंकि रमज़ान महीने में ये मैदे का आटा बच जाता है ना, तो उससे आप क्या कर सकते हो कि पपड़ी की तरह फ्राई करके रख सकते हो, जो किसी भी चाट वगैरह में जैसे रगड़ा बना रहे हो, पानी पूरी बना रहे हो, तो वो चाट में भी ये पपड़ी को डाल सकते हो, क्योंकि मैदे की पपड़ी बनती है ना तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करारी बनती है। यहाँ पर सभी आटे के मैंने पेड़े बनाकर ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल लगा दी हूँ और आप देख सकते हो तीन पेड़े मैंने थोड़े से बड़े साइज़ के बनाई हूँ और बाकी मीडियम साइज़ के, तो आप अपने हिसाब से पेड़े बना सकते हो। अब इसे ढककर हम एक घंटे के लिए रख देंगे, वहाँ तक हम कीमे का मसाला तैयार कर लेते हैं पराठे के लिए। Rangooni Paratha बनाने के लिए हम कीमे का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर 700 ग्राम चिकन का कीमा है। ये Rangooni Paratha मटन के कीमे में भी बनाया जाता है, चिकन के कीमे में भी बनाया जाता है। आप चाहे जो लेना चाहते हो वो ले सकते हो। मैंने इसे अच्छी तरह से धोकर इसका सारा पानी निकाल लिया है। अब इसमें हम दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेज़ आंच पर अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं। ये चिकन का कीमा है तो बहुत जल्दी पक जाता है। यहाँ पर देखिए कीमे का कलर थोड़ा चेंज हो गया है, तो अब इसमें हम मसाले डाल देते हैं। तो सबसे पहले डालेंगे हम हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने आठ से दस बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली हूँ। आगे भी हम हरी मिर्च का पेस्ट डालने वाले, तो आप उस हिसाब से डालें। और ये मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूखे मसाले भी डाल देते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच है भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक चम्मच लिया है मैंने एवरेस्ट का चिकन मसाला और आधा चम्मच है घर का गरम मसाला, नमक है टेस्ट के मुताबिक और छोटा आधा चम्मच है काली मिर्च का पाउडर। ये सभी चीज़ें डाल देते हैं। इसे मिक्स करेंगे और इसे हम ढककर आठ से दस मिनट के लिए अच्छी तरह से पका लेते हैं। तो जो कीमे में से पानी निकलेगा ना, तो उसी में हमारा कीमा पक जाएगा। तो ये चिकन का कीमा है तो बहुत जल्दी पक जाता है। तो मैं इसे ढककर रख देती हूँ। यहाँ पर कीमे को पकते हुए दस मिनट हो गए हैं। मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाली थी। जो कीमे में से पानी निकलता है उसी में कीमा हमारा अच्छे से पक जाता है। तो अब इसे हमें अच्छी तरह से तेज़ आंच पर सुखा लेना है, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं चाहिए। तो अच्छे से इसे ड्राई कर लेना है। ना ही मैंने इसमें तेल भी डाली हूँ, बस इसे ऐसे ही पकाना होता है। अच्छे से इसे सुखा लेते हैं हम तेज़ आंच पर। तो यहाँ पर देख सकते हो आप कि तीन मिनट के लिए मैंने इसे अच्छी तरह से तेज़ आंच पर सुखा ली हूँ। बिल्कुल ड्राई हो चुका है हमारा कीमा। ये देखिए कीमा इस तरह से पूरा सूखा हुआ होना चाहिए। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे ठंडा होने देते हैं। उसके बाद इसमें हम प्याज वगैरह डालेंगे, तो प्याज को हम बाद में डालेंगे। तो इसे पूरी तरह से हम ठंडा होने देते हैं।
कीमा ठंडा हो रहा है, वहाँ तक देखिए रंगूनी पराठे में अंडे को भी डाला जाता है, जिसकी वजह से ये पराठा अच्छा खासा फूल जाता है और बहुत ही मज़ेदार इसमें टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैंने चार अंडे ली हूँ। वो लोग क्या करते हैं, एक पराठे में एक अंडा या दो अंडा डालते हैं, लेकिन हम लोग घर में बनाते हैं तो उस हिसाब से हम लोग अंडे की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर अभी फ़िलहाल चार अंडे ले ली हूँ और यहाँ पर हरे मसाले का एक पेस्ट भी बनाया जाता है जो अंडे में डाला जाता है। तो मुट्ठी भर के हरा धनिया और आठ से दस हरी मिर्च, थोड़ा सा पानी डालकर मैंने मिक्सर में पीस ली और इसका पेस्ट बना ली हूँ। तो ये पेस्ट की वजह से भी बहुत ही अच्छा हमारे पराठे में टेस्ट आएगा। तो चलिए अंडे का घोल तैयार कर लेते हैं। बड़ा सा कोई भी कटोरा ले लेंगे ताकि अंडे फेंटने में आसानी हो। चारों अंडे को इसी तरह से हम फोड़ लेते हैं। अब नमक डालेंगे इसमें हम टेस्ट के हिसाब से। तो चार अंडों में जितना नमक जाता है उतना डाल दे। अब ये जो हरे मसाले का पेस्ट बनाया है हमने तो ये डालेंगे। तो चार अंडे उस हिसाब से मैं चार चम्मच इसमें पेस्ट डालूँगी। तो आप लोग तीखापन अपने हिसाब से कर सकते हो। थोड़ा सा यहाँ पर तीखा ही रखना है क्योंकि जब हम मैदे के आटे में ये सब डालेंगे ना तो थोड़ा फीका ही हो जाएगा। तो चार चम्मच भर के मैंने ये पेस्ट डाल दिया है। थोड़ा पेस्ट बचा है तो वो जब हमें काम लगेंगे दूसरे पराठे में तो उसमें डाल देंगे हम। अब इसे अच्छी तरह से फेंट लेते हैं हम। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से फेंट ली हूँ अंडे को। तो ये अंडे के बैटर को अब हम साइड में रख देते हैं और कीमा भी हमारा ठंडा हो गया है तो उसे ले लेते हैं। कीमा हमारा पूरी तरह से ठंडा हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम प्याज। तो यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने देखिए इस तरह से मेरे पास चॉपर है, चॉपर में एकदम बारीक चॉप कर ली हूँ। और प्याज को चॉप करने के बाद इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से दबाते हुए इसमें से सारा पानी निचोड़ लेना और प्याज को भी अच्छी तरह से सुखा लेना है। तो देखिए ये मैंने प्याज का पानी हाथों की मदद से निकाल ली हूँ। तो इस तरह से जब प्याज में से पानी निकाल लेते हैं ना हम, तो हमारा पराठा एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होता है। यहाँ पर है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पर है थोड़ा सा पुदीने के पत्ते बारीक कटे हुए, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो सभी चीज़ें डाल देते तो कीमा अच्छे से ठंडा हो जाए उसके बाद ही डालना है, वरना अगर गरम-गरम में डाल देते ना हम तो फिर प्याज में से पानी निकलने लगता है और फिर हमारा कीमे का जो मसाला है वो एकदम पानी वाला हो जाएगा, इसीलिए सुखा कर डालना है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं कीमे के अंदर। आप इस टाइम पर टेस्ट करके देख सकते हो, अगर नमक मिर्च आपको कम लगती हो तो इसमें डाल सकते हो इस टाइम पर। देखिए जो लोग सूरत में रहते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि रांदेर का बहुत ही फेमस ये कीमे का पराठा मिलता है वहाँ पर, लेकिन जो सूरत से दूर रहते हैं तो आप लोगों ने इस तरह से ये पराठे को ज़रूर बनाना, बहुत ही मज़ेदार बनता है ये। ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अभी ये कीमे को साइड में रख देती हूँ और आटे को ले लेते हैं क्योंकि आटे को भी रखे हुए एक घंटे से ज़्यादा हो चुका है।
माशाल्लाह, देखिए आटा कितनी अच्छी तरह से हमारा मुलायम हो चुका है। जितना मैंने इसे नरम गूंदी थी ना, उससे ज़्यादा ये सॉफ्ट और मुलायम हो चुका है। तो बस इसी तरह से हम ये आटे को गूंद कर रखते हैं ना, तो देखिए ये लचीलापन आया ना, तो इस तरह से मैदे में लचीलापन आता है ये आटे को रखने से। तो आज मैं बिल्कुल स्ट्रीट में जिस तरह से रांदेर में पराठा बनता है ना, तो उसी तरह से आपको बनाना बता रही हूँ। तो इसे साइड में रख देते हैं। थोड़ा सा हाथों पर तेल लगा लेंगे हम, और ये पाटिए पर जिस पे हम बेल रहे हैं उस पर भी थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। इस तरह से हाथों की मदद से मैं थोड़ा सा फैला देती हूँ और बेलन चलाएंगे हल्के हाथों से। जितनी पतली हो सके उतनी पतली इसकी रोटी बेलना है। अब मैं इसे हाथों की मदद से करूँगी। तो देखिए स्ट्रीट में इसी तरह से तेल लगाते वो लोग और इसे लंबा करते जाते। तो जितनी पतली हो उतनी पतली कर लेना है इसे। और ये एक तरफ पराठे बनाना है और दूसरी तरफ गैस पे तवे में तेल डालकर गरम करने के लिए रख देना है, ताकि फटाफट से हाथों हाथ इसे हम बनाएं और फ्राई कर लें, क्योंकि इसकी पतली सी रोटी बेली जाती है और उस पर सारा जो हमने कीमे का मसाला बनाया है तो वो डाला जाता है। ये देखिए एकदम पतली मैंने कर ली हूँ। इसे हमने एक घंटे से ज़्यादा रख दिया था ना आटे को, इसीलिए इस तरह से रबड़ की तरह ये खींचे जा रहा है आटा हमारा। आपको अगर इस तरह से नहीं आता हो तो आप बेलन की मदद से भी रोटी को पतला कर सकते हो। तो देखिए ये इस तरह से मैंने एकदम पतला इसे कर ली हूँ। अब डालेंगे हम इसमें जो हमने कीमे का मसाला तैयार किया है वो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस तरह से कीमे के मसाले को हमें डाल देना है। थोड़ा कीमे का मसाला इसमें ज़्यादा ही डालते हैं। तो देखिए इतना डाल दी हूँ मैंने। अभी इसमें अंडे का बैटर भी आएगा तो ये पराठा हमारा बहुत ही अच्छा फूल जाता है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा सेट कर देते इसे। अब इसमें हम अंडे का बैटर डालेंगे जो हमने घोल कर रखा है। तो एक बड़ा सा चम्मच ले ली हूँ मैंने। एक बार फिर से इसे फेंट लेते हैं और फेंट कर डालना है। माशाल्लाह ये अंडे की वजह से काफ़ी ज़्यादा फूला फूला पराठा हमारा बनकर तैयार होता है। तो एक बड़ा चम्मच भर के मैं इसमें अंडे का बैटर डाल देती हूँ। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा और डालती हूँ बस, और इसे फैला देंगे हम हल्के हाथों से। ये देखिए अगर लगे कि थोड़ा कम है तो डाल सकते हो आप अंडे का बैटर। अब इस तरह से हम देखिए इसे फोल्ड करेंगे।
यहाँ से उठाकर हमें हल्के हाथों से इस पर रख देना है और इस तरह से दबाना है। अब यहाँ से उठाएंगे हम बिल्कुल हल्के हाथों से और इसके ऊपर आ जाना चाहिए, इस तरह से रखना है। ये देखिए मैंने पानी वगैरह कुछ भी नहीं लगाई इसे चिपकाने के लिए। रोटी हमारी पतली सी है, इसके लिए आसानी से चिपक जाता है और फ्राई करते टाइम बिल्कुल भी तेल अंदर नहीं जाता है। अब यहाँ से उठाकर हम इस पर रख देंगे। अब इधर से उठाकर हम इस पर रखेंगे। तो देखिए ये पराठा हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ये रंगूनी पराठा इस तरह से बनाया जाता है। चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं हम। पैन में तेल थोड़ा गर्म हो गया है, उस टाइम पर इस तरह से पकड़ते हुए डालना है इसे हल्के हाथों से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो से तीन मिनट इसे ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई होने देंगे ताकि ये शेप में अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। उसके बाद ही इसे पलटकर गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। इसे इस तरह से मैं थोड़ा सा हिला देती हूँ। तो साइड पर जब आपको लगे कि हल्का सा गोल्डन कलर हो गया है, उस टाइम पर ही इसे पलटना है। वहाँ तक इसे ऐसे ही फ्राई होने देना है। अब इसे हम हल्के हाथों से पलट लेते हैं। तेल के छींटे हाथ पर ना पड़े, इस तरह से संभलते हुए इसे पलटना है। ये देखिए माशाल्लाह एक तरफ से अच्छा सुनहरी कलर आ गया है। दूसरी तरफ से ही इसे ऐसे ही फ्राई होने देते हैं हम। तेज़ आंच पर तो बिल्कुल ही ये पराठे को हमें फ्राई नहीं करना है, वरना अंदर से अंडे को भी हमें पकाना है। तो मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना ताकि धीरे धीरे अंडा भी इसमें अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। कीमा तो हमने माशाल्लाह पका कर लिया है, तो कीमा तो अच्छे से गला हुआ ही है। सिर्फ अंडे को पकाना है और जो पराठे की ऊपर की लेयर है उसे अच्छा सा गोल्डन क्रिस्पी कर लेना है। और ये पराठे को फ्राई करने के लिए आधे से ज़्यादा पराठा हमारा तेल में डूब जाए उतने तेल में इसे फ्राई करना है। हल्का सा आप चम्मच की मदद से हम इसे दबाएंगे ताकि अंडा भी पूरी तरह से इसमें फ्राई हो जाए। और किनारियों पर इस तरह से तेल करेंगे हम ताकि किनारियाँ भी अच्छे से फ्राई हो जाए। एक बार मैं पलट कर फिर से चेक कर लेती हूँ, अगर नहीं हुआ होगा तो फिर से मैं पलट कर दोनों तरफ से इसे अच्छा सा गोल्डन होने तक फ्राई करूँगी। तो यहाँ पर धीरे रहकर पलटना है क्योंकि पराठा हमारा काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तो तेल के छींटे हाथों पर नहीं उड़े। ये देखिए धीरे धीरे ये फूल रहा है। इसमें जो हमने अंडा डाला था ना, तो अंडा भी अच्छी तरह से इसमें पक जाता है, उसकी वजह से पराठा हमारा काफ़ी ज़्यादा फूला फूला बनता है। तो एक बार फिर से उलट पलट कर इसे मैं फ्राई कर लेती हूँ।
इस तरह से चम्मच की मदद से थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे हम ऊपर से। जो लोग सूरत में रहते हैं तो उन्हें तो पता ही होगा कि रांदेर में कितना फेमस है ये Rangooni Paratha. तो रांदेर का फेमस Rangooni Paratha हमारा फ्राई हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए काफ़ी बड़ी साइज़ का है और कितना अच्छा फूला फूला बनकर तैयार हुआ है। और आप देख सकते हो कि माशाल्लाह कितना क्रिस्पी भी बना है। हमने कीमा जब पकाया था तो बिल्कुल भी इसमें तेल नहीं डाला था, बस ये पराठे को फ्राई करते उस टाइम पर ही इसे तेल डालकर फ्राई किया जाता है। और माशाल्लाह देखिए दोनों तरफ से अच्छा खासा गोल्डन कलर आ गया है। कितनी बड़ी साइज़ का और फूला फूला पराठा बनकर तैयार हुआ है। इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसी तरह से बाकी सारे रंगूनी पराठे बनाकर तैयार कर लेते हैं। इस पराठे को परफेक्ट बनाने के लिए रोटी को सब तरफ से पतली साइज़ की बेलना है और पराठे को मीडियम आंच पर ही फ्राई करना है। पराठे को कट करते ही पुदीने और बाकी मसालों की इतनी बेहतरीन खुशबू आ रही थी जैसे कबाब समोसे की आती है। तो इस चिकन रंगूनी पराठे को इफ्तारी में बनाकर रोज़ेदार को ज़रूर खिलाएं। और आज की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।